21 मार्च 2017 को इंडियन आर्मी में भड़ते हुए महिंद्रगड के लाल करन सिंग ट्रेनिंग के दौरान हुए एक हाथसे में शहीद हो गए पिता को 30 सितंबर को फून पर एक कॉल आया बताया गया कि आपके बेटे की तवियत ज्यादा खराब है और फिलहाल वो डॉक्टरों के निगरानी में है बस इतना ही काफी था एक पिता के समझने के लिए कि कुछ बुरा हुने वाला है अस्पताल में इलाज के दोरान करन सिंग ने दम तोड़ दिया जुसके बाद घर में मातम छा गया और फिर करन सिंग का शेव पैतरिक गाउं पहुंचा जहां ग्रामिनों ने शहीद की कई किलो मीटर लंबी अंतिम यात्रा निकाली और फिर पूरे राजगिय समान के साथ करन सिंग का पैतरिक गाउं सुंदरह में अंतिम संसकार किया गया तो क्या क्या ट्रेंडिंग चल रही थी क्या कुछ था कि कितने दीन के ट्रेंडिंग वह तो पहले देंगे पर दूबार तरेंग तक आपको वहां से क्या कुछ संदेश दिया गया था जब इनकी इनेट की तरफ से क्या संदेश दिया गए था बता है तो पैसा नहीं पाया लेकिन वो आप बोल रहे थी जी थोड़ा कट से बोल रहे हैं आप करण के पाप है अच्छी जी तो उसने थोड़ा सा अंदर मुस्वाव में डांड़ों से बिजनत्य होए का कि बड़ी होना लाइक बंदा था लेकिन रेनी के दोरा में स्विमिंग के अंदर कुछ शीरिस हो गया डॉक्त रिलाज कर रहे हैं हो सकता है दोवारा आम बात करवा भी तो फिर आए जो है आपकी बातचीत हुई थी उस समय बिल्गुल ठीक थे वो किसी प्रगार की कोई दिवकत नह कर भी धी शहीद करण सिंग महराश्ट के बेल गाओं में 13 की कमांडों के ट्रेनिग कर रहे थे शहीद का पार्थिव शरीरonne शनिवार शाम को हवाई माधयम से दिल्लि लाये गया रात्री को सेना अस्पताल में रखकर कल रविवार को उनका पार्थिव शरीर पैत्रिक गाउं सुन्दर रहा में लाया गया था परिजनों के मताबिक शहीद करन कुछ दिन पहले ही 15 दिन की छुटी पर घर आये थे उन्होंने बताया था कि ट्रेनिंग अच्छी चल रही है ऐसे में शहीद का परिवार अब सरकार से मांग कर रहा है कि गाउं में राज के विद्यालेओं को करन सिंग का नाम दिया जाए सबसे बड़ी बात है कि में महिला हूं तो महिला के नाते इस विरांगना ने अपने पती की सादद दी महुंस को सलाम करती हूं और इस परिवार को सलाम करती हूं इस तरहे बाल थे वह कि रहर्य हमारे बीच में से चलागां लेकिन फुछी बात की है वह ईङो हश्ते घर रह्यां होग वैसे तो ब्हुती प्रेड़ना भी है आजभी वहाओं के लिए प्रेड़ना है हम इस बहर्ते निकलते हैं तो हमारा कि इलाका ही नहीं इन्होंने इलाके का तो नाम किया है करण सिंग में गवर्वानमी तेस के लिए साहिद वहा तो तेस का नाम इसमें सबसे अग्रणी पंक्ति में दिखा जाएगा अगी 24 साल की उमर में नीवली मेरिट बच्चा जो आज शादी करके गया था उनको आज ऐसे हो पड़ा उलाके में रोज तो है है पर मेरी एक एलक्टिड होने के नाते एकसेमेले होने के नाते बैसरकार से मांग करूंगी कि जो भी हर्याना गॉवर्मेंट की जो जो भी शहीद के परति हमारे यहां पे जितने भी वह पनते हैं इतने भी सुधाये बनती हैं सहीद वह भी है मगर यूँ अचानक चले जाने के बाद करन के पतनी और बाकी लोग आहत हैं अब ऐसे में सरकार से जरूर उम्मीद की जा रही है कि वह शहीद के परिवार को जरूर सुविधाई दे ताकि आगे के जिन्दगी उनकी आराम से गुजरे हम से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद